अस्सलाम वालेकुम। तो आज मैं बनाने वाली हूँ ये milk cake. तो आप सबके साथ share करूँगी ये क्या है आपको पता है। ये जो घी निकालते हैं ना, उसका सिट्ठी जो होता है वही सिट्ठी है, उसी से हम आज बनाएंगे milk cake. तो फटाफट से थोड़ा सा इसमें दूध डालेंगे पैन में। ये जो दूध आपके घरों में आता है वही दूध है। और ये एक कटोरी में दूध ली हूँ, इसे खौलने के लिए मैं चढ़ा दी हूँ गैस पर। अब ये जब उबाल आ जाए उसके बाद मैं ये मावा डालूँगी, वही सिट्ठी में डालूँगी। तो इसमें उबाल आने लगा है, तो चलिए अब हम इसमें मावा डाल देती हूँ। तो इसमें मावा डालकर मैं इसे थोड़ी देर पकाऊंगी, पाँच से दस मिनट। और जब आप मलाई से अब जब घी निकालते हो तो उस टाइम आप ज़्यादा मलाई को नहीं जलाइएगा, नहीं तो एकदम कड़वा लगेगा। थोड़ा हल्का ही जलाइएगा ताकि मावा भी अच्छा हो रहे और घी भी सही रहे। तो चलिए इसे मैं चला लेती हूँ पाँच से दस मिनट। ये पूरी तरह से घुल जाएगा अच्छे से। यकीन मानिए बहुत ही अच्छा बनकर ये तैयार होता है, कोई मार्क नहीं कर सकेगा आपको कि ये क्या चीज़ का है, मिठाई है। तो इसे मैं देखिए सूख गया है, ये पक गया है थोड़ा। अब इसमें मैं डालूँगी चीनी। चीनी अपने टेस्ट के हिसाब से डालिएगा। इसमें अब चीनी डालूँगी। चीनी मैं अपने टेस्ट के हिसाब से डाल रही हूँ, आप अपने हिसाब से डालिएगा गाइस। तो चलिए मैं इसमें चीनी डाल दी हूँ। अब इसे थोड़ा चलाऊँगी और चीनी मेल्ट होने तक इसे मैं पकाऊंगी। देखिए चीनी बिल्कुल घुल गया है, पूरी तरह से, पूरी तरह से मेल्ट हो चुका है। अब इसमें मैं डालूंगी, इस टाइम में मैं डालूंगी इसमें दूध पाउडर। दूध पाउडर कोई भी हो चलेगा। अगर आप दूध पाउडर आपके पास नहीं है या आप नहीं डालना चाहते हो तो इसमें थोड़ा सा बेसन हल्का भून कर थोड़ा रोस्ट करके इसमें डाल दीजिए। दूध पाउडर को स्किप कर सकते हो। तो इसे में मेल्ट हो गया है पूरा घी चीनी। अब इसमें मैं डालूंगी मिल्क पाउडर। तो जितना मावा था उसी हिसाब से हम दूध पाउडर डालेंगे और नहीं दूध पाउडर डालना है। तो चलिए बिल्कुल चीनी घुल गया है, अब मिक्स हो गया है अच्छी तरह से। अब हम इसमें डाल देंगे दूध पाउडर। घी बिल्कुल भी नहीं लगेगा। देखिए दूध पाउडर मैं इसमें डाल दूंगी। अब इसे अच्छी तरह से मिलाकर पकाना है मुझे, बस और कुछ भी नहीं डालना है इसमें। अच्छी तरह से मिक्स करना है इसमें, बिल्कुल मिल जाएगा ये। और घी देखिए कितना अच्छा से निकल गया है। अगर आप मलाई ज़्यादा जला दोगे तो इतना घी इस तरह से नहीं निकलेगा। घी कम जलाओगे तब अच्छा से निकलेगा। देखिए घी कितना अच्छा से दिख रहा है। अब इस टाइम आप इलायची पाउडर इसमें डाल सकते हो खुशबू के लिए।
इसमें मैं ड्राई फ्रूट भी आप डाल सकते हो, मैं इसमें डालूँगी सीड्स, जिसे कहते हैं मगज भी तो मैं उसमें, इसमें डालूँगी, लेकिन बिल्कुल ऑप्शनल है, पूरी तरह से आप स्किप कर सकते हो। सिर्फ़ टेस्ट और बढ़ाने के लिए इसमें ड्राई फ्रूट या सीड्स डालते हैं, बस और कुछ नहीं। तो चलिए मैं इसे डाल लेती हूँ पहले और पाँच से दस मिनट फिर से इसे भून लूँगी अच्छी तरह से मिक्स करके। देखिए कितने अच्छे से ठीक हो गया है, बिल्कुल जैसे मुझे चाहिए। थोड़ा दस मिनट इसे पका लेती हूँ और यकीन मानिए बहुत ही अच्छा लगेगा, अब भी बनाइएगा गाइस। बिल्कुल भी एक चम्मच भी इसमें घी नहीं लगा है, जो आपसे निकाले थे घी से मावा, बस वही है। देखिए अच्छी तरह से ये भुना गया है, बिल्कुल रेडी है ये, मुझे ऐसे ही चाहिए इसकी कंसिस्टेंसी। तो मैं इसे अब गैस बंद कर लेती हूँ, अब इसे उतार लेती हूँ। जो बर्तन में इसे मुझे निकालना है मैं उसी में निकाल लूँगी, ठंडा कर लूँगी उसी में। आपको जिस बर्तन में निकालना आप केक टिन में निकालिए, चाहे कोई प्लेट में या बर्तन में निकाल सकते हो। तो चलिए मैं इसे अब ट्रांसफ़र कर लेती हूँ दूसरे बर्तन में ठंडा होने के लिए, कुछ देर के लिए या फ्रीज़ में रखिए या फिर ऐसे पंखे के सामने रख दीजिए। मैं प्लेट में ट्रांसफ़र कर लूँगी। तो देखिए इस प्लेट में मैं निकाल ली हूँ। अब इसे ठंडा करने के लिए थोड़ा मैं रख लूँगी। पहले इसमें मैं चांदी का वरक लगा लेती हूँ। आपका खुशी है आप लगाइए, नहीं तो आप ड्राई फ्रूट भी लगा सकते हो ऊपर से। मैं चांदी का वरक लगाऊँगी, इससे थोड़ा और खूबसूरत दिखता है ये मिठाई और भी अच्छा लगेगा। अब इसे मैं फ्रीज़ में रखूँगी ठंडा करने के लिए आधा घंटे के लिए बस। और उसके बाद देखिए ये टाइट हो गया है थोड़ा। अब इसे मैं काट लेती हूँ। आप जैसे आपको शेप देना है वैसे ही दे दीजिए। अब इसमें शेप आप जैसा काटना है आपको काट लीजिए। मैं इसे milk cake के ही तरह से काटूँगी। अगर आपको मेरी रेसिपी आपको पसंद आती हो तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा गाइस, कमेंट भी कर दीजिएगा, share भी कर दीजिएगा गाइस। मैं एक तरह हाँ एक हाथ में मैं मोबाइल पकड़ी हूँ, इसीलिए मैं कर नहीं पा रही हूँ एक हाथ से, बिल्कुल कोशिश कर रही हूँ काटने की। तो चलिए मैं एक तरफ से काट ली हूँ, अब दूसरे साइड से भी काट लेती हूँ।
देखिए कितना अच्छा लग रहा है, मैं काट ली हूँ। बिल्कुल कोई समझ नहीं पाएगा कि घर का मिठाई है या बाहर से ख़रीद कर लाए हो। देखिए कितने अच्छा बना है, बिल्कुल परफेक्ट। तो फिर चलती हूँ गाइस, फिर नेक्स्ट वीडियो में फिर से मिलूँगी एक नई रेसिपी के साथ। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।